नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मकर संक्रांति के दिन दान का बहुत ही ज्यादा महत्व है। ऐसा मानते हैं इस दिन दान करने से कई गुना ज्यादा फल की प्राप्ति होती है। लेकिन अगर आप गलत चीजों का दान करेंगे तो आपको पुण्य की प्राप्ति नहीं होंगे, उल्टा पाप के भागी आप बन सकते हैं। इसीलिए ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि मकर संक्रांति के दिन क्या दान करना है और क्या दान नहीं करना है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे मकर संक्रांति के दिन क्या दान आप ना करें। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मकर संक्रांति के दिन को सबसे ज़्यादा शुभ माना गया है दान के लिए, लेकिन इस दान को देते समय आपको कुछ चीज़ों का दान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो हम लोग जानते हैं कि मकर संक्रांति के दिन किन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही आप दान करें। दान करना बहुत शुभ है, लेकिन क्या दान नहीं करना है इसका ध्यान अवश्य रखिए। सबसे पहली चीज, मकर संक्रांति के दिन यदि आप किसी निर्धन व्यक्ति को वस्त्र दान करना चाहते हैं तो भूल कर भी उसे काले वस्त्रों का दान आप न करें, नहीं तो भगवान सूर्य के क्रोध का सामना आपको करना पड़ सकता है। दूसरी चीज, दान में कभी भी कंजूसी ना करें। जितनी आपकी हैसियत है उसके हिसाब से दान कीजिए। अगर आपकी हैसियत है दो हज़ार रुपये दान करने की और आप करते हैं सौ रुपया, तो ये उचित नहीं है। जैसा कपड़ा आप पहनते हैं वैसा ही कपड़ा आप दान में दे। बहुत लोग कंजूसी करते हैं, अपने लिए अच्छे कपड़े पहनते हैं, लेकिन दान में देने के लिए जो कपड़े अच्छे नहीं होते उसका दान करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जब भी आप दान करें तो ध्यान रखिए जिस कपड़े का दान कर रहे हैं वो अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए, यानी कि आप जिस तरह के कपड़े पहनते हैं वैसा ही दान करें, तभी दान का फल आपको मिलेगा, वरना दान का कोई फायदा आपको मिलने नहीं जा रहा है। इस दिन आपको दान के रूप में किसी को भी जूते का दान बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन जूते का दान करना अच्छा नहीं होता। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान शनि के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है, इसका ध्यान रखिए। तीसरी चीज, मकर संक्रांति के दिन झाड़ू का दान भी आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि झाड़ू को मां लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है और अगर आप झाड़ू का दान करते हैं तो मां लक्ष्मी आपसे नाराज हो जाएंगी, जिसकी वजह से आपकी सात पीढ़ियों को दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए झाड़ू का दान आप मकर संक्रांति के दिन बिल्कुल भी ना करें।
प्लास्टिक की वस्तुएं मकर संक्रांति के दिन भूल कर भी दान में नहीं देना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक को दान करना अशुभ माना गया है। इसे दान करने से घर में वास्तु दोष भी बढ़ जाता है। इसलिए कभी भी प्लास्टिक के सामान का दान आपको कभी भी नहीं करना चाहिए। काफी लोग प्लास्टिक से बनी चीजों का भी दान कर देते हैं, जो बिल्कुल भी शास्त्र के अनुसार उचित नहीं है। मकर संक्रांति के दिन आपको स्टील की वस्तुओं का भी दान करने से बचना चाहिए। अगर आप कोई भी स्टील की वस्तु दान करते हैं तो आपके घर से सुख और समृद्धि चली जाती है और आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। आमतौर पर ऐसा देखा गया है कि लोग स्टील से बनी चीज़ों का भी दान कर देते हैं, लेकिन आप सतर्क रहिए, मकर संक्रांति के दिन ये गलती आप भूल कर ना करें। मकर संक्रांति के दिन यदि आप तेल का दान करते हैं तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आप जिस तेल का दान कर रहे हैं उसका इस्तेमाल ना करें और ना ही इस्तेमाल किया हुआ तेल का दान आपको करना चाहिए। ऐसा अगर आप करते हैं, जो तेल आपने इस्तेमाल किया उसी का दान करते हैं, तो इससे भगवान शनिदेव क्रोधित हो जाते हैं और आपको शनि के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए कभी भी इस्तेमाल की गई तेलों का दान मकर संक्रांति के दिन आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस दिन यानी कि मकर संक्रांति के दिन किसी पुरोहित या ब्राह्मण को वस्त्र दान करना भी काफी महत्वपूर्ण होता है। यदि आप मकर संक्रांति के दिन अपने कुल के पुरोहित या किसी ब्राह्मण को दान में वस्त्र देना चाहते हैं तो आपको उनको नए वस्त्र ही दान में देने चाहिए। यदि आप पुराने वस्त्रों या रखे हुए वस्त्रों का दान करते हैं तो इससे आपका सूर्य और गुरु ग्रह दोनों कमजोर हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जब भी आप किसी ब्राह्मण पुरोहित को वस्त्र का दान करना चाहते हैं तो नए वस्त्र आप दान में दीजिए। नए और अच्छे वस्त्र, अच्छे क्वालिटी का वस्त्र आपको खरीद करके ही दान में देना चाहिए। यही आपके लिए अच्छा होगा और आपको फल की प्राप्ति होगी। मकर संक्रांति के दिन कभी भी धारदार वस्तुओं का दान नहीं करना चाहिए, जैसे चाकू, छुरी, कैंची, जितने भी धारदार वस्तु है इसका दान नहीं करना चाहिए। ऐसे वस्तुओं का दान करना सबसे ज्यादा अशुभ माना गया है। यदि कोई व्यक्ति इन चीजों का दान करता है तो आकस्मिक दुर्घटना का सामना भी करना पड़ सकता है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कोई आकस्मिक दुर्घटना ना हो तो कभी भी धारदार वस्तुओं का दान नहीं करना चाहिए। काफी लोग ऐसा गलती करते हैं, चाकू का दान कर देते हैं, छुरी का दान कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, इससे आपको बचना है।
मकर संक्रांति के दिन किसी की दी हुई चीज को दान के रूप में बिल्कुल नहीं देना चाहिए, नहीं तो आपको दान का पुण्य फल प्राप्त नहीं होता है। बहुत लोग ऐसा गलती करते हैं, किसी से कोई मिला हुआ चीज है उसी का दान कर देते हैं, किसी दूसरे से जो गिफ्ट में मिला हुआ चीज होता है उसी को फिर से किसी को दान में कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी ना करें। ऐसा करेंगे तो कभी भी दान का फल आपको प्राप्त नहीं होगा। यदि आप मकर संक्रांति के दिन गुड़ और तिल का दान कर रहे हैं तो आप किसी भी प्रकार से जूठा करके दान नहीं करें। तिल और गुड़ को जूठा करके आप दान करेंगे तो आप समझिए कि दान का कोई फल आपको प्राप्त नहीं होगा। इसके अलावा दान देते समय इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि जो चीज़ आप दान कर रहे हैं, जो खाने पीने की चीज़ है, वो खराब या सड़े गले नहीं होना चाहिए। बहुत लोग जो खराब चीज़ें होते हैं, जो खराब फल होते हैं, फूल होते हैं, उसी का दान कर देते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। तो मैंने बताया कि दान जब आप करते हैं तो क्या आपको ध्यान अवश्य रखना चाहिए। अब ये जानते हैं कि मकर संक्रांति के दिन किस तरह से कौड़ी आपको धन प्राप्ति भी करवा देगा। देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है कि मकर संक्रांति की सुबह चौदह कौड़ियां आप ले लीजिए, उसको दूध में केसर डाल करके आप मिला करके स्नान करवा दीजिए। फिर गंगा जल से साफ करके एक लाल कपड़े पर मां लक्ष्मी के सामने इस कौड़ियों को रख दें। फिर दो दीपक जलाइए, एक दीपक घी का और दूसरा तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए आपको। घी के दीपक को मां लक्ष्मी के दाहिने तरफ और तिल के तेल का दीपक जो है वो मां लक्ष्मी के आपको बाएं तरफ रख दें। इसके बाद कौड़ियों को हाथ में लेकर के एक मंत्र है, ओम संक्रांत्याय नमः, इस मंत्र का चौदह बार आप बोल करके इस कौड़ी को सिद्ध कर लीजिए। उसके बाद दोपहर बारह बजे कौड़ियों को उठा करके धन वाले स्थान में, जैसे पर्स, अलमारी, भंडार घर, जहां भी आप धन रखते हो वहां पे रख दीजिए। फिर दीपक के स्थान भी आप बदल दीजिए, यानी कि जो दीपक आपने राइट साइड में रखा था उसे लेफ्ट साइड में कर दीजिए और जो लेफ्ट साइड में था उसे राइट साइड में कर दीजिए। दीपक को जलते रहने दे। शाम के समय घी के दीपक को तुलसी के पास रख दे और तिल के तेल के दीपक को दहलीज पर रख दे, अपने घर के मुख्य द्वार पर रख दे। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और घर में कभी भी किसी चीज की कमी नहीं होती है। ये उपाय आप मकर संक्रांति के दिन अवश्य करें, आपको धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है। तो आज मैंने आपको बताया कि मकर संक्रांति के दिन आप धन प्राप्ति कैसे करेंगे, साथ में क्या चीजें आपको दान नहीं करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इस उपाय को करते हैं तो उसके जीवन में धन की प्राप्ति होगी। साथ में आपको क्या दान नहीं करना है ये भी चीज़ वो जान सकेंगे। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।